गुद मॉर्निंग फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे फ्रेंड्स अब मौन्सून को मौसम जाने वाला है और सर्दियों की दस्तक सुरू होने वाली है तो हमें कुछ ऐसे काम करने चाहिए जिससे हमारे पौधे बहुत बहुत ही सुन्द चाहिए जैसे की मेरे पौधे में दिख रहे हैं दोस्तों यह क्लिपिंग पहले की है यह अभी की नहीं है दोस्तों तो विडियो में अंतर तक बने रहीएगा मैं सारी जानकारी बोगनवेलिया के बारे में दूंगी और कैसे मैं इतने सारे फूल लेती हूँ बोगनवेलिया के पौधों से ये भी बताऊंगी कुछ ऐसे टिप्स हैं जो फॉलो करके आप भी अपने बोगनवेलिया के पौधो से खुब धेर सारी फ्लावरिंग ले सकते हैं दोस्तों फ्लावर किसे नहीं अच्छे लगते हैं गर्मियों के दिनों में एक यही ऐसा फ्लावर है जो पूरे गार्डेन को फूलों से भर देता है तो ऐसे पौधे क्यों ने लगाएं जाएं जिसकी मेंटेनेंस भी कम है केर करनी पड़ती है और गर्मियों में कोई कोई रख रखाओ के बिना ही पूरे धूप में चलने वाला यह पौधा बहुत ही खुब्सूरत फूल देता है और इसके कई सारे कलर है कोई ऐसा कलर नहीं है जो भोगनवेलिया का नहीं होता है हर कलर में आपको इसके पौधे मिल जाएंगे वाइट से लेके परपल तक येलो से लेके और इंस तक रेड़ औरेंज वाइट परपल लाइट पिंक डीप पिंक सारे इंद्र धनूसी रंग इस पौधे में पाए जाते हैं तो आज हम इसी की बात करेंगे दोस्तों आएए वीडियो को सुरू करते हैं हलो फ् चैनल में नए है तो सब्सक्राइब जरूर करें बेल नोटिफिकेशन भी जरूर प्रेस करें ताकि नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको जरूर मिले और वीडियो में अंत तक बने रही एगा दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो एक लाइक तो बनता ही है औ कमेंट में जरूर लिखना है कि आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी और हो सकता है आपको मेरे वीडियो से कुछ फायदा हो तो अपने गाडनर दोस्तों से आग रहा है कि मेरे वीडियो को देखकर कमेंट भी करें और आपको कैसी लगी ये भी बताएं आप क्या-क्या करते रहें है अपने गार्डेन में थे पूदौ पर ये भी बतायां तो दोस्तों ये मेरा सबसरें मेरे भी सुरू हो गयी है मेरे ऋची मेरे ख्वने बहुत मुद्धी नहीं है और तो आज मैं इसकी प्रूनिंग भी करूंगी और कैसे करूंगी दोगों देखिए आप यह सब क्लिपिंग अभी की ही है दोस्तों सुरू हो गई है थोड़ी बहुत इसमें फ्लावरी लेकिन फिर भी मैंने फ्लावर का मुह नहीं करते हुए कई सारे पौधों को प्रून कर द नहीं है मुझे ऐसे पौधे बिल्कुल भी नहीं अच्छे लगते दोस्तों और गार्डेन को अच्छा लूग देने के लिए भी पौधों को प्रून करते रहना चाहिए ताकि देखने में सिस्टेमेटिक लगे और पूरा गार्डेन वेवस्थित लगे तो इसलिए फ्लाबर हो रहा है तो प्रून नहीं करें और फ्लावरिंग करने दें इससे और भी पौध्य लगी होते चले जाएंगे तो मैंने भौग बेलिय कि कई सारे ब्रांचेज को कट किया है जो लंबी-leंबी हो गई है देखिए दोस्तों काफी लंबी-लंबी ब्रांचेज को किया है ताकि पौधा देखने में सुन्दर लगे और एक शेप उसको मिल जाए मेरा ये परपल वाला बोगनवेलिया है और इसमें पूरे साल भर में तीन-चार बार फ्लावरिंग तो जरूर आती है और काफी फ्लावरिंग आती है ये छोटा पौधा है दोस्तों ये साय था वराइटी का हो या पुने वराइटी का हो लेकिन जब से मैंने इसको लगाया है और तब से इसमें फ्लावरिंग बराबर होती राती है तीन-चार पौधे मेरे छोटी वराइटी के है जिसमें ज्यादा ब्रांचेज नहीं आती है लेकिन जितनी भी ब्रांचेज राती है उसमें काफी फ्लावरिंग होती है और गुच्छों में फ्लावरिंग होती है पिंक के मेरे पास कई सारे सेड है लाइट पिंक है डीप पिंक है जेंटा टाइप का पिंक है और एकदम डबल सेड में भी एक पौधा है जिसमें वाइट भी पौधे खिलते हैं पिंक भी खिलत तो बोगिनवेलिया ऐसा पौधा है जो बहुत ही खुबसूरत होता है इसके फूल बहुत ही खुबसूरत होते हैं और कम केर में भी बहुत आराम से चल जाते हैं यह देखे कितनी लंबी-लंबी ब्रांचेज हो गई है तो इन सभी को मैं कट करने के लिए आज इस प्रूरर को है और आगले सिजन के लिए इसको तैयार भी किया है आज आया यह देखे और काफी सारी प्रूर्निंग के बाद मैंने इसकी कई सारे ब्रांचेज को भी संभाल के रख लिया है ताकि मैं कई सारी कटिंग भी लगाऊं ताकि एक पौधे से कई पौधे बना लूँ और जिनको मेरी फ्रेंड्स को या फैमिली को जिनको पौधों की जरूरत है वोगन वे लिया कि उनको मैं दे सको कि दोस्तों गार्डन में इसी तरह से कटिंग लगाते लगाते एक से कई सारे पौधे बन जाते हैं और पता भी नहीं चलता है हमें पौधों का मोह तो हमेशा ही रहता है गार्डनर दोस्तों को पता ही होगा कि पौधों का जहां भी मैंने हम लोग किसी नए सेट का पौधा देखते हैं तो लगता है कि खरीदी ने देखिए कितनी सारी ब्रांचेज मैंने कट कर ली है देखिए और कुछ कटिंग मैंने संभाल के भी रखी है ताकि मैं उसको ग्रो कर पाऊं दोस्तों यह बर्सात का मौसम जाते जाते भी इसमें अगर कटिंग लगा दी जाए तो बहुत अच्छे से चल जाता है अभी अच्छी ग्रोथ हो जाती है यह देखिए मैंने इस बक के पार्ट को और जो ब्रांचेश है उसको भी कट कर ले और तब जाके प्रून उसको कटिंग को लगाए ताकि इससे अच्छा रिजल्ट मिल सके अब देखिए कि बोगेनवेलिया के पौधे में कई सारी कटिंग में सारी कटिंग चल जाए यह जरूरी भी नहीं है कोई को प्रूने वराइटी का है तो नहीं होगा अगर कटिंग चल जाती है तो जरूर अच्छी फ्लावरिंग होती है यह देखिए कुछ फ्लिपिंग मेरे पुराने समय के हैं दोस्तों फटलाइजर की बात करें तो अभी प्रूनिंग करने के बाद आप उसमें पौधों में या अगर कीचर वेस्ट से कंपोस्ट बनाते हैं तो वह भी डाल सकते हैं नीम खली और बोन्वील भी आप डाल दें इस समय दोस्तों मेरे बोगनमेलिय में इतनी फ्लाबरिंग इसलिए होती है कि मैं समय समय पर लिक्विट फटलाइजर भी डालती रहती हूं जैसे कि आप काव डंग का लिक्विट भी डाल सकते हैं या फिर आप बनाना पील फटलाइजर डाल सकते हैं ठंड में तो जब सरसो खली मैं सारे पौधों में डालती हूं तो इसमें भी डाल दती हूं सरसो खली का लिक्विट फटलाइजर और एपसन सॉल्ट को भी डालना ना भूलें एपसन सॉल्ट से कलर बहुत अच्छा आता है और खुब सारी कलिया आती है फ्लाबरिंग होती है तो इस तरह से आप इसकी के करें और खुब सारे फूल पाएं यह देखिए मैंने कट करने के बाद यह यह सारे पौधे हैं जो अब देखने में अच्छे लग रहे हैं और फ्लाबरिंग धीर धीर सुरू कर रहे हैं तो आज इस वीडियो में इतना ही दोस्तों मिलती हूं एक नए वीडियो में एक नूटिफिकेशन भी प्रेस किजिए तो आज इस वीडियो में इतना ही दोस्तों ओके बाई बाई माई फ्रेंड्स थैंक्स पर वाचिंग हैपी गार्डनिंग ओके बाई बाई